Hello friends, welcome on my YouTube channel Educational Empire. तो फ्रेंड्स, हम आपको UP tgt English के लिए प्रैक्टिस सेट्स करा रहे हैं, जो उसकी आज नेक्स्ट सीरीज लेकर हम आए हैं आपके लिए। बाकी इससे पहले भी मैं काफ़ी प्रैक्टिस सेट करा चुकी हूँ जो ऑलरेडी चैनल पर अपलोडेड है। प्लेलिस्ट अलग-अलग से बनी हुई है सबकी, आप जाकर चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video. Venus and Adonis by Shakespeare was written in stanzas of. Venus and Adonis जो है आपकी शेक्सपियर के द्वारा लिखी गई, वो कितने स्टांजा में लिखी गई है ये आपको बताना है। तो जो वीनस एंड एडोनिस है ये शेक्सपियर के द्वारा लिखी गई एक नैरेटिव पोएम है। सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि एक नैरेटिव पोएम है इनके द्वारा लिखी गई, और ये इन्होंने सिक्स लाइन्स में लिखी है। सिक्स लाइन स्टांजा इसमें है आपके। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और जो इनकी पोएम थी ये वीनस एंड एडोनिस, ये इन्होंने 1593 में जो है रिटर्न की थी। और इसमें जो सिक्स लाइन्स के <clears throat> सिक्स लाइन स्टांजाज हैं वो आपके आयम्बिक पेंटामीटर में लिखे गए हैं, जिसकी राइमिंग स्कीम है A B A B C C, ये इसकी राइमिंग स्कीम है। द पोएम, जो पोएम है आपकी, इसमें आपकी 199 स्टांजाज कंसिस्ट है और one hundred ninety four, sorry, eleven hundred ninety four lines है इसमें। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 2, which drama of Shakespeare was not included the first folio of 1623 by Heminges and Condell. Shakespeare का कौन सा ड्रामा था जो इनके फर्स्ट फोलियो में नहीं इंक्लूड किया गया था, और जब इनका फर्स्ट फोलियो था उसको हेमिंग्स एंड कॉन्डेल के द्वारा पब्लिश किया गया था। तो इसमें इनके जो 37 प्लेस थे टोटल, उनमें से सिर्फ 36 को ही इंक्लूड किया गया था, बाकी इसमें से एक को जो है निकाल दिया गया था। वो कौन सा था? कई बार क्वेश्चन जो है रिपीट हो चुका है आपका ऑलरेडी एग्जाम्स में। यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ए है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। पेरिकल्स को इसमें से निकाल दिया गया था। जो पेरिकल्स है ये जो एक जैकोबियन प्ले था, ओके, और ये फर्स्ट फोलियो में इंक्लूड नहीं किया गया था। नेक्स्ट देखिए, it is believed that Shakespeare was found guilty of deer poaching in the garden of. यह विश्वास किया जाता है कि शेक्सपियर जो है, अ, गार्डन में एक डियर पोचिंग में जो है गिल्टी फाउंड किया गया था उनको, यानी कि वो हिरन पकड़ते हुए उनको जो है पाया गया था, चोरी करते हुए हिरन को। तो ये किसके गार्डन में चोरी कर रहे थे यहाँ पे ये आपको बताना है क्वेश्चन में। तो थर्ड का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा आपका सी, थॉमस लूसी। थॉमस लूसी के गार्डन में ये चोरी कर रहे होते हैं, जहाँ से इनको पकड़ा जाता है हिरन को चुराते हुए। Next, who is the author of the line tiger's heart wrapped in a player's hide about Shakespeare. तो ये कौन से ऑथर की लाइनें हैं आपकी, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 4 का करेक्ट हो जाएगा आपका Robert Greene, option number D, Robert Greene के द्वारा लिखी गई लाइनें हैं ये। ठीक है, और ये जो है शेक्सपियर को क्रिटिसाइज करने के लिए उन्होंने लिखी थी। नेक्स्ट देखिए आपका, which one is the right chronological order of Shakespeare's major tragedies. इनमें से राइट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर कौन सा है शेक्सपियर की ट्रेजिडीज का? तो देखिए इसका सबसे यहाँ पर एक ट्रिक आपकी यूज़ की जाती है जो है आपको इसमें याद करने के लिए आपको हेल्पफुल होगी। देखिए होती है एच ओ के एम, होकम, ठीक है। फर्स्ट आपकी हेमलेट आई थी, फिर आपकी ओथेलो, फिर किंग लियर और लास्ट में आपकी मैकबेथ आई। तो देखिए इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाता है फाइव में, Hamlet, Othello, King Lear and Macbeth, ये इनका करेक्ट सीक्वेंस है। आपकी हेमलेट जो थी, देखिए हो कम, हेमलेट जो थी आपकी आई थी सिक्सटीन हंड्रेड वन से सिक्सटीन हंड्रेड टू के बीच में, ठीक है, सिक्सटीन हंड्रेड टू मान लो इसको। ओथेलो आपकी सिक्सटीन हंड्रेड फाइव में आई, सिक्सटीन हंड्रेड फाइव, और आपकी जो किंग लियर थी ये आपकी सिक्सटीन हंड्रेड सिक्स में आई थी, और जो मैकबेथ थी आपकी, मैकबेथ भी आपकी सिक्सटीन हंड्रेड सिक्स में आई लास्ट में, ठीक है। नेक्स्ट है आपका who called Shakespeare sweetest Shakespeare fancy's child. किसने कहा था शेक्सपियर को स्वीटेस्ट शेक्सपियर फैंसी चाइल्ड? बहुत ही फेमस कोटेशन है आपकी ये और कई बार पूछी भी जा चुकी है एग्जाम में। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन आपका जो है sweetest Shakespeare fancy's child, question number six का करेक्ट हो जाएगा आपका जॉन मिल्टन। जॉन मिल्टन ने इनको ये कहा था sweetest Shakespeare fancy's child. Okay, next देखिए question number seven, from where these lines have been taken and who is the speaker. ये लाइनें आपकी कहाँ से ली गई है और उनका स्पीकर कौन है? We are such stuff as dreams are made on and our little life is rounded with a sleep. ठीक है, तो ये जो लाइनें हैं आपकी प्रोस्पेरो के द्वारा बोली गई थी द टेम्पेस्ट में, ठीक है। द टेम्पेस्ट आपकी नाइनटीन सॉरी सिक्सटीन हंड्रेड इलेवन में आपकी आई थी द टेम्पेस्ट, और इसमें प्रोस्पेरो जो है ये लाइनें बोलता है और इसका हीरो होता है जो टेम्पेस्ट में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका question number eight, in which poem has Wordsworth described different moods of nature. Nature के डिफरेंट मूड्स को कौन सी पोएम में अपने डिस्क्राइब करते हैं वर्ड्सवर्थ? तो यहाँ करेक्ट ऑप्शन आपका क्वेश्चन नंबर एट में हो जाएगा B, lines written about Tintern Abbey. इसमें ये करते हैं डिफरेंट मूड्स ऑफ नेचर को डिस्क्राइब, जो ये पोएम उन्होंने सेवनटीन नाइन्टी एट में लिखी थी। और इसका फुल टाइटल क्या था आपका? Lines written a few miles above Tintern Abbey on revisiting the bank of the Wey during a tour July thirteen seventeen ninety eight. ये इसका आपका फुल टाइटल था जो आपको माइंड में रहना चाहिए, कई बार एग्जाम में पूछ भी लिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, will no one tell me what she sings, perhaps the plaintive numbers flow for old unhappy far off things and battles long ago, the above lines occurs in. जो आपकी लाइनें हैं कौन सी जो पोएम से ली गई हैं?
तो देखिए यहाँ आपकी फोर की पोए, फोर पोएम्स आपकी वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखी गई हैं। और जब ये सॉलिटरी रीपर इन्होंने लिखी थी, क्योंकि यहाँ ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, सॉलिटरी रीपर से आपकी लाइनें ली गई हैं। स्कॉटलैंड में वो एक लड़की जो है खेतों में घास काट रही होती है और तब वो एक गाना गाती है जिसको वर्ड्सवर्थ जहाँ वहाँ से निकल रहे होते हैं और वो सुनते हैं उसके गाने को, बट वो समझ ही नहीं पाते वो क्या गा रही होती है, क्योंकि वो दूसरी लैंग्वेज में गा रही होती है। इसलिए जो है वर्ड्सवर्थ बोलते हैं we will no one tell me what she sings, कि क्या मुझे कोई बताएगा कि वह क्या गा रही है। ओके, इसलिए यहाँ क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा ए, यानी कि सॉलिटरी रीपर। नेक्स्ट देखिए आपका question number ten, the sounding cataract haunted me like passion, these lines occurs in the poem. ये लाइनें कौन सी पोएम में आपकी बोली जाती हैं? तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट ऑप्शन होगा आपका डी, टिंटर्न एबी। ये लाइनें भी आपकी टिंटर्न एबी में बोली गई थी। और जो ये पोएम है आपकी ये डी, डी के सिलेबिक ब्लैंक वर्ड्स में लिखी गई है। ओके, और वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखी गई है टिंटर्न एबी। नेक्स्ट देखिए आपका पैसेज दिया गया है, इसको रीड करके आपको आंसर करने हैं क्वेश्चंस के। तो आप एक बार पैराग्राफ को रीड कर लें, वीडियो को पॉज करके कर सकते हैं, अदरवाइज आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको बता देती हूँ। <clears throat> ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन इसके। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, which of the following does refer to the political use of Islam. तो देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका वो होगा B, Islamist, according to this paragraph. आपको पैराग्राफ रीड करके ही आपको समझ आएगा, आप एक बार रीड जरूर करें इसको, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी इसकी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, who was to exhaust exhaust. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट हो जाएगा आपका सी, डोनाल्ड ट्रंप। नेक्स्ट देखिए, Donald Trump is the successor of, Donald Trump जो होते हैं किसके सक्सेसर होते हैं? तो ट्वेल्व का करेक्ट होगा आपका सी, व्लादिमीर पुतिन। ठीक है, नेक्स्ट है Mister Trump does not have, Mister Trump जो होते हैं <clears throat> डज नॉट हैव ये सी, यानी कि पॉलिटिकल डिसेंसी। नेक्स्ट है आपका Stephen Colbert is an, Stephen Colbert जो होते हैं देखिए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा फिफ्टीन में ऑप्शन नंबर बी, एक्टर, ये एक एक्टर होते हैं। ठीक है, आपके क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक जो है पैराग्राफ से लिए गए थे, यहाँ पे फिनिश हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फिर से आपका लिटरेचर से स्टार्ट हो जाता है। देखिए, who said the poet is a man speaking to man, कौन कहता है ये लाइन है the poet is a man speaking to man. तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन आपका जो है सिक्सटीन में हो जाएगा D, William Wordsworth. William Wordsworth के द्वारा ये लाइनें कही गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 17, the Lake District in England is associated with. जो लेक डिस्ट्रिक्ट है इंग्लैंड में वो किसके साथ एसोसिएटेड है? तो देखिए 17 में करेक्ट होगा आपका डी, यानी कि विलियम वर्ड्सवर्थ। लेक डिस्ट्रिक्ट से आपके विलियम वर्ड्सवर्थ जो थे एसोसिएटेड थे। <clears throat> फिर से आपका पैसेज दिया गया है, इसको भी आपको रीड करना है और इसके क्वेश्चंस के आंसर करने हैं, क्योंकि क्वेश्चन कई बार एग्जाम में दो पैराग्राफ भी आ जाते हैं आपके, <clears throat> अदरवाइज एक तो आता ही है। ठीक है, आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लें इसका। छोटा सा पैराग्राफ है आपका, बिल्कुल ज़्यादा बड़ा नहीं है। देखिए बस इतना ही है। चलिए इसके क्वेश्चन के आंसर हम आपको बता देते हैं। The author feels sad about the later part of his life because, uh, because C <clears throat> यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा, the world was painfully disturbed during that period of time. Next देखिए 19, द विक्टरीज ऑफ द पास्ट, यहाँ पे 19 का आपका करेक्ट हो जाएगा B, proved to be temporary events. Okay, next question देखते हैं 20, the word definitive as used in the passage means. इसका मीन्स क्या होता है डेफिनेटिव का, पैसेज के अकॉर्डिंग आपको बताना है। तो 20 में करेक्ट आपका बी हो जाएगा, सॉरी डी हो जाएगा, फाइनल। ओके, डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट देखिए 21, during the Victorian age people believed that. Victorian age के दौरान लोगों को विश-, लोग विश्वास करते थे कि C peace would prevail and happiness would engulf the world world. Okay, C option इसमें करेक्ट हो जाएगा आपका। 22 देखते हैं, a brief interlude between past and future barbarism can be interpreted as. तो 22 का करेक्ट हो जाएगा आपका D, a short period of time between past and future acts of savagery. Okay, next देखिए यहाँ से आपका लिटरेचर स्टार्ट हो जाती है, यहाँ तक आपके 22 तक जो थे क्वेश्चन आपके पैराग्राफ से लिए गए थे। अब नेक्स्ट देखते हैं आपका 23, वेयर फ्रॉम द लाइन्स, ये लाइनें कहाँ से ली गई हैं। Fear no more the heat of the sun nor the furious winter's rages, thou thy worldly task has done, home art gone and taken thy wages. तो 23 का करेक्ट आपका ए हो जाएगा, यानी कि सिम्बेलाइन, सिम्बेलाइन से लाइनें आपकी ली गई हैं। क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं, who expresses the common judgement of whom when he says. कौन एक्सप्रेस करता है ये कॉमन जजमेंट और किससे? I do not remember that any book of person और पर्सन और event in my life ever made so great an impression upon me is the plays of Shakespeare. कि मुझे याद नहीं है कि कोई बुक या कोई पर्सन यानी कि कोई व्यक्ति या कोई इवेंट मेरी लाइफ में ऐसा हो जिसने मेरे ऊपर इतना ज़्यादा जो है प्रभाव डाला हो जितना कि शेक्सपियर के प्लेज ने डाला। तो देखिए ये आपकी कोटेशन थी गोथे की, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, गोथे के वर्ड थे।
ट्वेंटी फाइव देखिए, Hermia is the character in Shakespeare's. Hermia जो होती है कैरेक्टर्स किस में होती है शेक्सपियर के? तो ये आपकी होती है Midsummer Night's Dream. Option number A यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मिडसमर नाइट्स ड्रीम में आपको हर्मिया जो है देखने को मिलती है और मिडसमर नाइट्स जो ड्रीम्स जो है आपकी फिफ्टीन नाइन्टी सिक्स में रिटर्न की गई थी। नेक्स्ट देखिए आपका यहाँ पे वन वर्ड्स दिए गए हैं आपके। One who is a dabbler in arts, science और literature. जो आर्ट्स, साइंस और literature में डैबलर हो उसको क्या बोलते हैं? तो देखिए ट्वेंटी सिक्स का करेक्ट हो जाएगा आपका option number A, dilettante. Okay, next देखिए the time between midnight and noon. Midnight और नून के बीच का जो टाइम होता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं आप ante meridiem. Option number C correct हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए still existing and known, twenty eight में हो जाएगा आपका करेक्ट ऑप्शन बी, यानी कि एक्सटेंट। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ट्वेंटी एट का एक्सटेंट। ठीक है, नेक्स्ट देखिए आपका fear of height. Fear of height यानी कि जिसको ऊंचाई से डर लगता हो उसको क्या बोलते हैं? तो जो ऊंचाई से डर होता है उसको बोलते हैं आप सी, यानी कि एक्रोफोबिया। एक्रोफोबिया बोलते हैं आपका ऊंचाई से डर को। एग्रोफोबिया क्या किसको बोलते हैं? तो एग्रोफोबिया बोलता है कि खुली जगह से जिसको डर लगता है उसको। हाइड्रोफोबिया होता है जल से डर यानी कि पानी से। और पायरोफोबिया बोलते हैं आग से डर लगता है जिसको। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, द हाईएस्ट पॉइंट, जो हाईएस्ट पॉइंट होता है इसको क्या कहते हैं? <clears throat> हाईएस्ट पॉइंट को बोलते हैं आप जेनिथ। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए आपका one who makes an official examination of accounts, जो अकाउंट्स का ऑफिशियल एग्जामिनेशन करता हो वो कौन होता है? तो उसको बोलते हैं आप auditor. Option number A correct हो जाएगा आपका थर्टी वन में। ओके, नेक्स्ट देखिए thirty two, a government by the officials. Government by the officials इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं आप ब्यूरोक्रेसी। ओके, ब्यूरोक्रेसी इसको बोलते हैं यानी कि अधिकारी वर्ग। प्लूटोक्रेसी किसको बोलते हैं? प्लूटोक्रेसी होता है धनी वर्ग। एरिस्टोक्रेसी ये होता है आपका उच्च वर्ग यानी कि कुलीन वर्ग। और मोनार्की किसको कहते हैं? मोनार्की होता है आपका राजशाही। ठीक है, नेक्स्ट देखिए one who offers his services without charging for it, जो अपनी सर्विस बिना चार्ज के देता हो यानी कि फ्री में, उसको क्या कहते हैं? तो वो होता है आपका volunteer. Option number B correct हो जाएगा यानी कि स्वयं सेवी। ओके, स्वयं सेवी इसको बोलते हैं। <clears throat> नेक्स्ट देखिए आपका a tank where fish और वाटर प्लांट्स आर केप्ट। एक टैंक जहाँ पर फिश और या फिर वाटर प्लांट्स को रखा जाए उसको क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं आप एक्वेरियम, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एक्वेरियम उसको बोलते हैं। थर्टी फाइव देखिए, अवॉइडिंग वेस्टेज, वेस्टेज से अवॉइड करना, ठीक है, वेस्टेज को अवॉइड करना किसको बोलते हैं? तो यहाँ करेक्ट होगा आपका बी, यानी कि इकोनॉमिकल, अल्पव्ययी। ओके, फिर आपका thirty six, Shakespeare was not of an age but for all time was uttered by, ये लाइनें जो है किसके द्वारा बोली गई है? <clears throat> तो थर्टी सिक्स का करेक्ट हो जाएगा आपका सी, यानी कि बेन जॉनसन, बेन जॉनसन के द्वारा लाइनें आपकी बोली गई थी। नेक्स्ट देखिए आपका thirty seven, where from these lines have been taken, ये लाइनें कहाँ से ली गई हैं? Good friend for Jesus sake forbear to dig the dust enclosed here, bless be the man that spares these stones and cursed be he that moves my bones. ये जो लाइन है आपकी थर्टी सेवन में क्वेश्चन में, ये आपकी ली गई है शेक्सपियर के टॉम से। ओके, शेक्सपियर के जो कब्र होते हैं उसके ऊपर ये लाइनें लिखी गई थी। तो आपका थर्टी सेवन का करेक्ट ऑप्शन अब हो जाएगा आपका डी। फिर देखिए आपका next thirty eight, to clean the agents tables. तो यहाँ थर्टी एट का करेक्ट हो जाएगा आपका A, to purge clean the administration of its abuses. Okay, फिर आपका a fly in the ointment, a fly in the ointment, यहाँ पे करेक्ट कौन सा हो जाएगा आपका? ये होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, इनके small annoyance that spoils a pleasant experience. Okay, question number forty, of the deepest dye, of the deepest dye का मीन्स क्या होता है? तो ये होता है of the words, of the roast या एक्सट्रीम टाइप। नेक्स्ट देखिए आपका forty one, to throw up the sponge, to throw up the sponge इसको बोलते हैं आप टू एडमिट डिफीट, ठीक है, यानी कि हार मानना। नेक्स्ट देखिए आपका to rule the roast, rule the roast किसको बोलते हैं? तो फोर्टी टू का करेक्ट होगा आपका डी, यानी कि टू डोमिनेट। फिर देखिए आपका to cut the Gordian knot, cut the Gordian knot किसको कहते हैं? तो ये होता है आपका C, to solve a difficult problem. Okay, to solve a difficult problem. Next है आपका to sow the wind and reap the whirlwind. Forty four का करेक्ट होगा आपका D, to suffer for one's foolish conduct, यानी कि किसी के गलत बिहेवियर का, मूर्ख व्यवहार का के लिए सफ़र करना बोलते हैं, ठीक है। फोर्टी फाइव देखिए, to play fast and loose, play fast and loose किसको कहते हैं? ये कहते हैं आप to be undependable. Okay, next है आपका forty six, to wrangle over an ass's shadow. Forty six का करेक्ट हो जाएगा आपका B, to quarrel over trifles.
फोर्टी सेवन देखिए, to keep one's head, to keeps one head किसको बोलते हैं? फोर्टी सेवन का करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टू कीप काम। नेक्स्ट है आपका गाल्सवर्दीज मास्टरपीस इज, गैल्सवर्दी का जो मास्टरपीस है वो कौन सा था? तो गैल्सवर्दी का मास्टरपीस आपका द फोरसाइट सागा था, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। ये आपका 1922 में आया था और इसके लिए इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था लिटरेचर का। नेक्स्ट देखिए 49, the influence of class is depicted in, class का जो इन्फ्लुएंस था वो किसमें वर्णित किया गया है? तो ये किया गया था आपका डी, यानी कि लॉयल्टीज़ में, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा इसमें आपका। नेक्स्ट देखिए आपका 50 से 59 तक इनको आपको अपोजिट वर्ड यहाँ पे चूज़ करना है इन वाले में। देखिए choose the word opposite in meaning to the given word, okay. तो देखिए 50 का आपका दिया गया है hazy, option number sorry question number 50 में आपका वर्ड हेजी, हेजी का मीन्स होता है आपका मतलब धुंधला, जैसे कि धुंध, धुंध भरा या फिर मिस्टी, ठीक है, उसको बोलते हैं आप हेजी। और इसका जो अपोजिट हो जाएगा 50 का, यानी कि हेजी का, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट है 51 आपका थ्रिफ्टी, थ्रिफ्टी बोलते हैं कम खर्चीला, कम खर्चीला बोलते हैं थ्रिफ्टी, ओके। और 51 का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका सी, यानी कि वेस्टफुल, ये बोलते हैं इसको कंजूस और वेस्टफुल यानी कि अत्यधिक खर्चीला, ठीक है। क्लीन आपको पता ही है, स्पष्ट यानी कि साफ, और लॉयल आप बोलते हैं वफादार को। और नेक्स्ट है आपका रेवरेंट, रेवरेंट बोलते हैं आप श्रद्धालु या फिर सुशील, ओके। 52 देखते हैं फैंटेस्टिक, फैंटेस्टिक, फैंटेस्टिक का मीनिंग क्या होता है आपका? तो देखिए फैंटेस्टिक मीन्स होता है असामान्य या फिर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, ठीक है। तो देखिए यहाँ 52 का करेक्ट आपका हो जाएगा बी, यानी कि ऑर्डिनरी, सामान्य, इसको बोलते हैं असामान्य, ऑर्डिनरी यानी कि साधारण या सामान्य, ओके। नेक्स्ट देखिए 53 पार्सीमनी, पार्सीमोनियस होता है, सॉरी पार्सीमोनियस, पार्सीमोनियस बोलते हैं आप कंजूस व्यक्ति जो होता है उसको। और यहाँ पे इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि अपोजिट पूछा है तो सी ऑप्शन यहाँ पर इसका जो है हो जाएगा एक्स्ट्रा वैगेंट, ठीक है। एक्स्ट्रा वैगेंट होता है अत्यधिक खर्च करने वाला, ठीक है। प्रोडिगियस, प्रोडिगियस किसको बोलते हैं? तो ये बोलते हैं आप किसी चीज़ का भयंकर हो कुछ, यानी कि अजीब हो गरीब हो, उसको बोलते हैं प्रोडिगियस। सेल्फलेस आपको पता ही है कि निस्वार्थ। ओस्टेंटेशियस, ओस्टेंटेशियस बोलते हैं आप दिखावटी या फिर भड़कीला, ओके, उसको बोलते हैं ओस्टेंटेशियस। नेक्स्ट देखते हैं आप 54, प्रिडिलेक्शन, प्रिडिलेक्शन किसको कहते हैं? तो ये होता है पक्षपात करना, यानी कि किसी का पक्ष ले लेना, उसको बोलते हैं प्रीडिलेक्शन। तो यहाँ करेक्ट आपका हो जाएगा सी, यानी कि डिसलाइक, ठीक है, या किसी को पसंद करना यानी कि किसी के पक्ष में जाना, तो यहाँ इसका अपोजिट हो जाएगा आपका डिसलाइक। एक्सेप्टेंस किसको कहते हैं? एक्सेप्टेंस बोलते हैं आप स्वीकृति या फिर स्वीकार करना, ठीक है। और चॉइस तो आप पता ही आपको, किसी चीज़ को चुनना। अट्रैक्शन यानी कि आकर्षण। नेक्स्ट है आपका डोरमेंट। डोरमेंट किसको कहते हैं? डोरमेंट होता है सुस्त, कोई व्यक्ति सुस्त हो उसको कहते हैं डोरमेंट। और इसका अपोजिट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एक्टिव, ठीक है। मॉडर्न यानी कि आधुनिक। परमानेंट जो परमानेंट हो यानी कि शाश्वत हो। और ट्रांसिएंट, ट्रांसिएंट कहते हैं अस्थायी या फिर क्षणिक, ठीक है, परमानेंट बोलते हैं स्थायी को। नेक्स्ट है आपका 56 यानी कि एडरेंट। एडरेंट किसको कहते हैं? एडरेंट बोलते हैं समर्थक किसी का, ठीक है, जो किसी के समर्थन करता हो उसको बोलते हैं एडरेंट। और इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा आपका 56 का राइट ऑप्शन सी, यानी कि डिट्रैक्टर। डिट्रैक्टर किसको कहते हैं? निंदक या फिर किसी की आलोचना करने वाला, उसको कहते हैं आप डिट्रैक्टर। राइवल आपको पता ही है, प्रतिद्वंदी या प्रतियोगी सामने, उसको बोलते हैं राइवल। एलियन कोई विदेश से या फिर किसी दूसरे लोक से आया हो वो एलियन होता है। एनिमी शत्रु होता ही है आपका। 57 देखते हैं बैनिश, किसी को निकाल देना या बोलते हैं किसी को निर्वासित कर देना, बैनिश कहते हैं उसको, ठीक है। यहाँ पे इसका करेक्ट ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, यानी कि किसी को शरण देना। वैसे तो हार्बर बंदरगाह को भी बोलते हैं, बट शरण देना भी इसको कहते हैं। तो यहाँ पर इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा क्योंकि ऑपोजिट वर्ड हमसे पूछा है यहाँ पे, ठीक है। एबंडन किसको कहते हैं यहाँ? एबंडन बोलते हैं त्यागना या छोड़ देना किसी को। इंट्रूड बोलते हैं बलपूर्वक घुस जाना कहीं पे। और ड्रॉप तो होता ही है आपका टपकना। 58 देखते हैं कॉन्वेक्स। कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स का मीनिंग क्या होता है? तो ये होता है उत्तल यानी कि उभावदार, किसी चीज़ को जो होता है उभावदार उसको बोलते हैं कॉन्वेक्स। और इसका ऑपोजिट वर्ड हो जाएगा आपका डी, यानी कि इंडेंटेड, ठीक है। बी देखिए आपका क्या है, प्रोडू ब्रांड। प्रोडू ब्रांड किसको बोलते हैं आप? तो इसका मीनिंग होता है आपका उभरा हुआ या निकला हुआ इसका भी, ठीक है। बट हमें यहाँ पर जो है इसका अपोजिट बताना था तो वो होता है इंडेंटेड। नेक्स्ट देखिए आपका स्टबर्न। स्टबर्न किसको बोलते हैं? तो ये बोलते हैं अड़ियल या फिर जिद्दी, ठीक है। और इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा आपका सी, यानी कि प्लेबल, ये इसको बोलते हैं कोमल या फिर लचीला, ठीक है। जो कोमल दिल का उसको बोलते हैं प्लेबल, ठीक है। विलिंग बोलते हैं इच्छा, इच्छा से अपनी। कंसेंटिंग बोलते हैं स्वीकृति, और इजी तो होता ही है आसान। 60 देखते हैं what is the synonyms of disdain. Disdain का सिनोनिम क्या होता है? तो डिसडेन का सिनोनिम होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, इनके डेस्पाइस।
डेस्पाइस और डिसडेन दोनों का मीन्स होता है आपका नफरत करना या फिर तिरस्कार करना किसी का, ये इन दोनों का मीनिंग होता है। अप्रूव स्वीकृति देना होता है, लव आपको पता ही है प्रेम, और टॉन्ट, टॉन्ट किसको कहते हैं? ताना देना। ठीक है, आज हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटी तक ही करेंगे, और इसके नेक्स्ट पार्ट में हम इसका आगे का पार्ट कवर करेंगे। ओके, तो फ्रेंड्स जो लोग चैनल पर नए थे वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें ताकि वीडियोस आपको मिलती रहे। ओके।